नमस्कार and welcome to Curiously Education. चलिए दोस्तों, आज के दिन की शुरुआत, डिस्कशन की शुरुआत हम बिली ग्राहम के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कोट के साथ करते हैं। It is not the body's posture but the heart's attitude that counts when we pray. जब हम प्रार्थना पूजा करते हैं उस समय पर हमारा फिजिकल पोस्चर कैसा है उतना मैटर नहीं करता है, हमारे हार्ट का एटीट्यूड यानी कि हमारे मन का जो रवैया है, हमारे हमारा मन कितना साफ है वो सबसे ज़्यादा मैटर करता है। और ये तो हो गया इसका एक बेसिक ट्रांसलेशन, लेकिन इसका एक डीप मीनिंग ये भी है कि सरफेस लेवल पर चीज़ें क्या चल रही हैं वो उतनी मैटर नहीं करती हैं। हमेशा इंटरनल हमारी जो दुनिया है उसमें हमारा व्यू पॉइंट क्या है, हमारा एटीट्यूड कैसा है, हमारा मन साफ है कि नहीं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो और ज़्यादा मैटर करती हैं। आप सोचिएगा इसके बारे में। You are watching the Hindu Analysis by Prashant Mavani. आज 27 October 2022 है दोस्तों। हमारे टेबल पर काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं एजुकेशन सेक्टर के बारे में। इसमें जो हमारी क्षेत्रीय भाषा है उसका क्या रोल है वो समझेंगे। फिर रेशियलिज्म के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, राजभवन वर्सेस कैबिनेट। यहाँ पर जो हम देखते हैं कि कई बार कुछ राज्यों में गवर्नर्स वर्सेस गवर्नमेंट वाली सिचुएशन हो जाती है, उसको देखेंगे। तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है इज़ गोइंग ग्रीन. बहुत सारे इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो हैं वो तमिलनाडु सरकार ने उठाए हैं। और ग्लोबल लेवल पर ये जो यूक्रेन का वॉर चल रहा है, तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस जो हुई थी उससे क्या नई चीज़ें आज हम सीख सकते हैं। इससे पहले भी हमने क्यूबन मिसाइल क्राइसिस पर बात की है। Regular students, you know many things about Cuban Missile Crisis. आज कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स आपको यहाँ पर जानने को मिलेंगे and that's basically everything on our table. तो लेट्स क्विकली क्रैक ऑन. सबसे पहले बात करते हैं brain drain to brain gain. Times of India का ये आर्टिकल है। ये आर्टिकल लिखा है हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह साहब ने। अमित शाह लिखते हैं कि आज़ादी का अमृत महोत्सव हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, right, 75 years of our independence. और 16 October को जो चीज़ हुई, ये चीज़ जो है ये हमारे देश की जो एजुकेशन सिस्टम है उसका एक रेनेसेंस है, यानी कि एक नया युग जो है उसकी शुरुआत हुई 16 October को। क्या आपको पता है क्या हुआ 16 October 2022 को? क्यों अमित शाह साहब ऐसा कह रहे हैं कि इंडियन एजुकेशन सिस्टम में एक नई क्रांति आई है या फिर एक नया युग जो है उसकी शुरुआत हुई है? जिन लोगों को इसके बारे में नहीं पता है उसका मतलब यह है कि आपने curiously education के दूसरे वीडियोस नहीं देखे हैं। दोस्तों, मध्य प्रदेश हमारे देश का पहला ऐसा राज्य बना है, ये एक जनरल नॉलेज की इंफॉर्मेशन है। अगर आप एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। अगर आप UPSC लेवल की या फिर दूसरे नेशनल लेवल की एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि मध्य प्रदेश जो है वो हमारे देश का पहला ऐसा राज्य बना है जिसमें मेडिकल एजुकेशन एमबीबीएस की पढ़ाई जो है वो आप हिंदी भाषा में कर सकते हैं, राइट। इसको लेकर मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया है, राइट। ये वीडियो नहीं देखा है तो I highly recommend all of you कि इस वीडियो को ज़रूर देखेगा। इस वीडियो की जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो ये वाला वीडियो आप देख लें, उसके बाद इस वीडियो को ज़रूर देखेगा। दस मिनट का ये वीडियो है, लेकिन उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। ओके, यहाँ पर अमित शाह साहब ये भी कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब जो हैं उनका एक सपना है कि वो हमारे देश में जो एजुकेशन सिस्टम है उसको नेटिव लैंग्वेज में ले जाना चाहते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि अंग्रेज़ी की अंग्रेज़ी मीडियम में जो इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई है वो ख़त्म हो जाएगी, ऐसा नहीं है, लेकिन ऑप्शंस जो हैं वो बहुत सारे खुल जाएंगे। मेरे एक बहुत ही करीबी रिश्तेदार हैं, आज वो एक बहुत बड़े इंजीनियर हैं, राइट, सिविल इंजीनियर हैं, और दुनिया की जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं उनके लिए उन्होंने दुनिया के अलग अलग देशों के प्रोजेक्ट्स पर काम किया है। उनकी पूरी कहानी मैं जानता हूँ। उनकी पढ़ाई जो है स्कूल लेवल की पढ़ाई वो गुजराती मीडियम में हुई। फिर जब उन्होंने गुजरात की ही एक बहुत ही फेमस कॉलेज में एडमिशन लिया मेरिट पर आधार पर, बहुत ही एकेडमिक एकेडमिकली बहुत ही ब्रिलियंट ये व्यक्ति हैं, और उन्होंने जब एडमिशन लिया तो फर्स्ट ईयर जो था उसमें उनको ए टी के टी जो कहते हैं, राइट, वो कुछ सब्जेक्ट्स जो हैं वो क्लियर नहीं कर पाया। उसके पीछे मेन रीज़न ये था कि पूरी पढ़ाई जो थी वो इंग्लिश में थी और उनकी पूरी पढ़ाई जो है वो गुजराती में हुई। जैसे तैसे करके मेहनत करते के उन्होंने इंग्लिश को इम्प्रूव किया और इंजीनियरिंग जो है वो ख़त्म की। लेकिन आज भी जब भी मैं उनसे बात करता हूँ तो वो मुझे बताते हैं कि ये जो इवेंट हुआ, मीन्स ये चीज़ जो हुई उनके साथ, क्योंकि एक एकेडमिकली बहुत ही ब्रिलियंट व्यक्ति जब वो फेल होते हैं तो उनके लिए एक बहुत बड़ी बात होती है, तो लैंग्वेज की वजह से ये हुआ। लेकिन आज एक इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में वो काम करते हैं, काफ़ी अच्छे लेवल पर पहुंच गए और ये उनकी खुद की मेहनत की वजह से यहाँ पर पहुंचे। लेकिन चलो उसका फ़ायदा ये भी हुआ कि उन्होंने अंग्रेज़ी को इम्प्रूव कर लिया, तो आज वो एक इंग्लिश स्पीकिंग देश के अंदर बहुत बड़े लेवल पर काम कर रहे हैं। उनका टैलेंट जो है वो आज दुनिया की दूसरी कंपनीज़ के लिए बहुत सारा फ़ायदा हो रहा है। वो बात अलग है कि हमारे देश के लिए उनका इतना फ़ायदा नहीं हुआ, बट अगर गुजराती में ही इंजीनियरिंग की पूरी पढ़ाई हो सकती तो शायद वो हमारे ही देश में इस लेवल तक पहुंच सकते हैं। ये you know again एक एजम्पशन है, और ये तो उनका जीवन है, उनकी डेस्टिनी है कि उनको दुनिया के दूसरे देश में जाना पड़ा। But this is just one example कि ऐसे तो बहुत सारे हमारे देश के लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं जो बेसिक uh, उनकी पढ़ाई जो है वो गुजराती, पंजाबी, हिंदी या फिर कोई ये लैंग्वेज में होते हैं, लेकिन जब वो uh, किसी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, एम बी बी एस है या फिर इंजीनियरिंग है, तो वहाँ पर उनको अंग्रेज़ी में ही पढ़ाई करनी पड़ती है। तो ये एक डेफिनेटली एक प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है जैसे मैंने आपको बताया कि इंग्लिश को रिजेक्ट करने की बात नहीं है, लेकिन ऑप्शंस जो हैं वो स्टूडेंट्स के पास होने चाहिए, इज़न्ट इट? हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जो हैं उन्होंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताई है। उन्होंने कहा कि Indian culture is like a fully bloomed lotus, जो कमल का फूल होता है वैसे हमारा इंडियन कल्चर है, और इसकी एक एक पंखड़ी जो होती है जिसको अंग्रेजी में कहते हैं पीटल, तो each petal of which is likely our like our regional languages के हर एक जो पंखड़ी है एक लोटस के यानी कि कमल के फूल की, तो ये एक एक पंखड़ी जो है वो हमारी अलग अलग रीजनल लैंग्वेजेस की तरह है। अगर आप एक भी पंखड़ी को डिस्ट्रॉय करेंगे तो आप पूरे लोटस के जो फूल हैं उसकी खूबसूरती को बर्बाद कर देंगे। I want regional languages to remain queens of states and Hindi should be at the centre. In this words, Gurudev beautifully described the richness of India's culture and linguistic diversity. ये पूरा कोट जो है यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक का ये रविंद्रनाथ टैगोर के शब्द हैं, और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि उन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से भारत के कल्चर और लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी यानी कि भाषा में जो विविधता है हमारे देश में उसको बहुत ही खूबसूरत तरीके से हमारे सामने रखा है। इसी के साथ साथ आपकी स्क्रीन पर जो तस्वीर है इनका नाम है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। उन्होंने भी जो निज भाषा है उसका डिस्क्रिप्शन ये दिया है कि ये जो हमारी अलग अलग भाषाएं हैं ये ऑल इंक्लूसिव हैं, और हमारे देश में जितनी भी भाषा बोली जाती हैं, south to north, east to west, ये सारी की सारी भाषा जो है वो हमारी भाषा है, हमारे देश की भाषाएं हैं। तो लैंग्वेजेस जो हैं ये हमारे कल्चर के साथ जुड़ी हुई होती हैं, राइट, हिस्ट्री के साथ जुड़ी हुई होती हैं और इंडियननेस के साथ जुड़ी हुई ये सारी हमारी भाषाएं हैं। अब हिंदी लैंग्वेज के बारे में अमित शाह साहब ने यह कहा कि हिंदी जो है वो किसी भी एक लैंग्वेज के साथ कॉन्फ्लिक्ट में नहीं है। ऐसा नहीं है कि तमिलनाडु में भी लोगों को हिंदी ही बोलनी चाहिए, केरला में भी हिंदी ही बोलनी चाहिए, या फिर किसी भी नॉर्थ ईस्ट के राज्य में भी हिंदी ही बोलनी चाहिए।
वो बात अलग है कि हिंदी भाषा जो है वो लोगों को समझ में आनी चाहिए, right. Same thing goes with English. ये मेरी पर्सनल मान्यता है। मैं मानता हूँ कि आज के ज़माने में अगर हम इंग्लिश नहीं सीखेंगे तो that is not good for us, you know, क्योंकि कितना सारा इंटरनेशनल, फ्रांस की कोई किताब जो है वो सबसे पहले गुजराती हिंदी में नहीं लेकिन सबसे पहले इंग्लिश में ट्रांसलेट होगी, और अगर वो इतनी ज़्यादा हिट होगी तब जाकर वो दूसरे रीजनल लैंग्वेजेस में आएगी। तो यहाँ पर एक मिसकॉन्सेप्शन जो है कि हिंदी लैंग्वेज जो है वो दूसरी इंडियन लैंग्वेजेस को स्प्रेड होने से रोकेगा, तो अमित शाह साहब ये कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। उन्होंने कहा कि हिंदी जो है वो हमारी राजभाषा है और इसका किसी भी लैंग्वेज के साथ कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। And in fact Hindi is a friend and comrade of all Indian languages. Hindi जो है वो सभी दूसरी भाषाओं की मित्र भाषा है, किसी के साथ उसकी कोई शत्रुता नहीं है, which is very good of course. लेकिन इसी के साथ साथ we have to display flexibility, right. Hindi के साथ I would say English या फिर जो भी रीजनल लैंग्वेज है, कोई भी लैंग्वेज जो है हमारे देश में, अच्छी बात यह है, देखिए मैं अपने पर्सनल अनुभव से कह सकता हूँ, I have worked with German people, French, Turkish people, right. ये अलग अलग देशों के, सऊदी अरेबिया के लोग, when I used to study in University of Surrey, तो उस टाइम पर दुनिया के अलग अलग देशों से, जापान, चाइना, शायद ही कोई ऐसा देश, कतार से थे स्टूडेंट्स, श्रीलंका से थे, मालदीव से थे, मॉरिशस के स्टूडेंट्स थे, फ्रांस, जर्मन जर्मन टीचर थे, एक इटालियन टीचर थे। तो कितने सारे ये अलग अलग दुनिया के देश के लोग जो हैं वो एक जगह पर मिलते थे यूनिवर्सिटी में, और वहाँ पर जैसे फ्रेंडशिप हुई, मित्रता हुई, तब मुझे ये पता चला कि we are so lucky, right. हमारे ही यूनिवर्सिटी में एक साउथ India के बेंगलोर के स्टूडेंट थे, तो उनको वहाँ की लैंग्वेज भी आती थी, कन्नड़ लैंग्वेज, हिंदी भी बोल लेते थे, अंग्रेज़ी भी बोल लेते थे। तो ये तीन लैंग्वेज उनको, मेरी बात करें तो I can speak in Gujarati, Hindi and English. Punjabi थोड़ी बहुत समझ में आती है, दूसरी लैंग्वेज जो नेपाली भाषा है तो थोड़ी बहुत समझ में आती है। I have few Nepali friends back in UK, तो उनसे थोड़ी बहुत लैंग्वेज ऐसी सीखी, बट थोड़ी बहुत Nepali, right, not that much. तो what I am trying to tell here is के हम भारत के लोग जो हैं उनको तीन लैंग्वेज जो हैं वो तो समझ में आती है जनरली स्पीकिंग। अगर तमिलनाडु का कोई व्यक्ति है तो हिंदी फिल्में देख देख कर उसको, उस व्यक्ति को हिंदी भी आती है और अंग्रेजी भी आती है और तमिल भी आती है। जर्मनी, फ्रांस और दूसरे देश के लोग जो हैं उनके साथ सबसे बड़ा इश्यू ये होता है कि उनको अपनी लैंग्वेज बहुत अच्छी तरीके से आती है, इंग्लिश लैंग्वेज जो है उनके साथ मीन्स इश्यूज रहते हैं, लेकिन वो सीख लेते हैं जैसे तैसे। लेकिन थर्ड लैंग्वेज की बात करें तो उनके लिए ये टू मच हो जाता है। हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो ट्राईलैंग्वेज जिसको हम कहते हैं, बाईलैंग्वेज यानी कि दो भाषा, ट्राईलैंग्वेज यानी कि तीन भाषा है। तो हमारी ये खासियत है, तो इस चीज़ को हमें, हमारा यूनिक कल्चर है तो इसको हमें और ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी जो है उसको हमें डेफिनेटली एक्सपांड करने की ज़रूरत है। और you know जितना ये एक्सपांड होगा उतना हमारे देश के लिए ही अच्छा होगा। ऑप्शंस रहने चाहिए। कई बार ऐसा भी होता है, देखिए आज के ज़माने में ऐसा नहीं है कोई गुजराती परिवार जो है उसको उसके राइट, आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो तैयारी कर रहे हैं सिविल सर्विसेज की, तो let's say आप आईपीएस ऑफिसर बन गए, ऑल इंडिया सर्विस में सिलेक्शन हुआ, आपको तमिलनाडु अगर पोस्टिंग मिली तो आपको तमिल भाषा जो है वो सिखाई जाएगी, लेकिन आपके जो स्पाउस हैं, हस्बैंड या फिर वाइफ, और आपके बच्चे जो हैं, तो उनको आप घर में गुजराती बोलेंगे, स्कूल में वो इंग्लिश और तमिल स्टूडेंट्स के साथ, तो उनको ये तीन लैंग्वेज जो है वो आनी ही चाहिए, क्योंकि उनको वहाँ पर रहना है और घर की लैंग्वेज मदर टंग अलग है। तो ये सारी चीज़ें जो ये फ्लेक्सिबिलिटी जो है ना, it is very very good. फिर वो अगर चाहे तो अपनी एग्जामिनेशन तमिलनाडु में दे, तमिल लैंग्वेज में दे सके, इंग्लिश में दे सके या फिर गुजराती में दे सके। ये उस बच्चे के जो भी लैंग्वेज उसकी स्ट्रॉन्ग है उस पर आधारित है। लेकिन ये ऑप्शंस जो है वो हम खुले रख सकते हैं। अब बहुत सारी एग्जामिनेशन के लिए बहुत सारा काम जो है वो बढ़ जाएगा, लेकिन अगर हम जेन्युइनली चाहते हैं कि ये लैंग्वेजेस को हम एक दूसरी लैंग्वेज, जो भी अलग अलग लैंग्वेजेस को रिस्पेक्ट करें, तो फिर हमें ये एग्जामिनेशन में थोड़े एफर्ट्स जो हैं वो डालने पड़ेंगे। और नेटिव लैंग्वेज में अगर एग्जामिनेशन ली जाती है तो उसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। कहते हैं कि एक डीप कनेक्शन रहता है कि एजुकेशनल प्रोग्रेस और मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, उसके बीच में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। इसी के साथ साथ इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है नेटिव लैंग्वेज। जब नॉन नेटिव लैंग्वेज में पढ़ाई लिखाई करवाई जाती हैं तब वो एक लिमिट आ जाती है इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस की। और इसके साथ साथ हर एक बच्चा जो है वो अपने पोटेंशियल तक पहुंच सकता है। सरकार ने काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स भी लिए हैं। फॉर एग्जांपल इंजीनियरिंग एजुकेशन जो है वो आज आठ लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। इसमें तमिल लैंग्वेज हैं, तेलुगु, मलयालम, गुजराती, मराठी, बंगाली, हिंदी, आसामी, ये आठ लैंग्वेज हैं। और नीट और यूजीसी की एग्ज़ाम जो है वो आप बारह लैंग्वेजेस में दे सकते हैं। तो दूसरी भी एग्जामिनेशंस को उसके लिए भी, दूसरे एग्जामिनेशंस के लिए भी ये ऑप्शंस जो हैं वो खुले रखने चाहिए। लेकिन अगेन इस पर डिबेट होगी, विवाद होंगे, कंट्रोवर्सी होगी, क्योंकि हर कोई जो है इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। कई लोग ये भी कहेंगे कि ये हमारी लैंग्वेज को मिटाने का प्रयास है कि पूरे देश में हिंदी बोलनी चाहिए, या फिर हिंदी जो है वो कनेक्टिंग लैंग्वेज जो यूनियन होम मिनिस्टर बता रहे हैं, क्योंकि वो हिंदी लैंग्वेज के साथ कनेक्टेड हैं इसलिए। लेकिन इस पर और डिस्कशन होनी चाहिए, rather than debate and argument, I would say इस पर और डिस्कशन होनी चाहिए और अच्छा एक इसका सॉल्यूशन जो है वो निकालने की कोशिश हर किसी को करनी चाहिए। लेकिन flexibility should be the key आज के ज़माने को ध्यान में रखते हुए। And that's everything as far as this particular topic is concerned. कुंठित सोच को अपने तक हावी होने से बचाना होगा। भारत के लिए एक बहुत बड़ा लेसन है, पूरी दुनिया के लिए। इनफैक्ट ब्रिटेन की बात करें तो दुनिया के कितने सारे देशों पर शासन भी किया और उनका शोषण भी किया, लेकिन आज ब्रिटेन जो है वो बदल चुका है। ब्रिटेन का समाज अगर आज खुद को इतना बदल सकता है कि सरकार के मुखिया के तौर पर एक इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति को चुना जा सकता है। विनो के ऋषि सुनाक जो हैं वो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं। तो ये उन सारे देशों के लिए, उन सारे समाजों के लिए एक लेसन है कि नस्ल के आधार पर, चमड़ी के रंग के आधार पर, धर्म के आधार पर, जाति या क्षेत्र के आधार पर किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन जो है वो हमें नहीं करना चाहिए। ब्रिटेन जो है उसने ये चीज़ हमें सिखाई है। जब ऋषि सुनाक अपना पहला भाषण दे रहे थे, उसी समय पर भारत की एक नॉर्थ इंडिया की एक यूनिवर्सिटी में जो वहाँ के रेसिडेंशियल छात्र हैं उन्होंने क्या किया, एक नाइजीरियन छात्र पर हमला कर दिया। और ये हमला जो है वो विदेशी होने पर नहीं, धर्म धर्म को लेकर, उस व्यक्ति के धर्म को लेकर उस पर अटैक किया गया। दूसरे ही ऐसे नॉर्थ इंडिया के राज्य में तीन दलितों को गोली मारकर उनकी हत्या की गई। और एनसीआरबी का रिपोर्ट यह कहता है कि दलितों पर अत्याचार की घटनाएं जो हैं वो और ज़्यादा हमारे देशों में, हमारे देश में सॉरी बढ़ रही हैं। तो दुनिया के अलग अलग देश जो हैं वो अपनी सोच को उदार और प्रगतिशील बना रहे हैं। हमारे देश के इतिहास को देखेंगे तो हमेशा से हम you know जो कहते हैं कॉस्मोपॉलिटन या फिर अलग अलग कल्चर्स को एक्सेप्ट करने वाली हमारी संस्कृति रही है। और हमारे यहाँ पर हम फिर से ये सदियों पुरानी या फिर हज़ारों साल पुरानी जो भी एक लिमिटेड सोच थी उसको हम फिर से यहाँ पर एक्टिव करने के बारे में ये सारे केसेस यही दिखाते हैं कि आज भी ये सारी सोच जो है वो काफ़ी हमारे देश में एक्टिव है। It is a matter of shame for country like India कि हमारी प्राचीन संस्कृति वाला देश हम अपने आप को कहते हैं और हमारे देशों में ये सारी चीज़ें, और आज दुनिया के सात देशों में भारतवंशी राष्ट्रपति। I was watching KBC और फिर मुझे पता चला कि पोर्तुगल के जो आई थिंक प्रेसिडेंट या फिर prime minister, I forgot the name, लेकिन वो इंडियन ओरिजिन के हैं। और ऐसे दुनिया के बहुत सारे देशों के आप देखेंगे कमला हैरिस हैं, राइट, ऋषि सुनाक हैं, फिर फीजी के हैं, आई थिंक सूरीनाम के जो लीडर हैं वो, और दूसरे भी देशों के ऐसे लीडर्स हैं जो भारतवंशी हैं। और दुनिया के ये सारे नए नए देशों में ये सारी चीज़ें हो रही है और प्राचीन संस्कृति वाला देश जो है तो यहाँ पर ऐसा हो रहा है, तो which is a matter of shame. तो हमें और पूरी दुनिया को ऑफ कोर्स ब्रिटेन से एक बहुत बड़ी चीज़ जो है वो सीखने को यहाँ पर मिल रही है। So that's basically everything in this particular topic. Limits of pleasure, the Hindu का ये आर्टिकल है। गवर्नर वर्सेस चीफ मिनिस्टर की हम बात करें तो केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान जो हैं उन्होंने ये कहा कि वो ये जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं केरला के के एन बालगोपाल, तो उनको हटाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि I am withdrawing my pleasure, कि अब मैं नहीं चाहता कि ये फाइनेंस मिनिस्टर के एन बालगोपाल जो है वो मिनिस्टर के तौर पर रहें। और उन्होंने ये कहा कि ये you know उनका उनका ये एक्सपेक्ट उनकी एक्सपेक्टेशन ये है कि चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन जो है वो अपने फाइनेंस मिनिस्टर को हटा दें, लेकिन इस बात को चीफ मिनिस्टर ने रिजेक्ट कर दिया है। अब ये सारी चीज़ें जो हैं ये यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के अपॉइंटमेंट को लेकर जुड़ी हुई हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन में जो डॉक्ट्रिन ऑफ प्लेजर कहा गया है तो ये क्लियरली चीफ मिनिस्टर का रेफरेंस है इसमें। इसमें ऐसा नहीं है कि गवर्नर जब तक चाहे तब तक, नो। हमने इससे पहले भी बात की थी तो मैं इसकी और डेप्थ में नहीं जा रहा हूँ, लेकिन जब तक चीफ मिनिस्टर चाहते हैं तब तक कोई एमएलए जो है या फिर नॉन एमएलए जो है वो आ, उस पर्टिकुलर राज्य का मिनिस्टर रह सकता है। जब चीफ मिनिस्टर जब चाहे तब उनको हटा सकते हैं। अब वाइस चांसलर की अपॉइंटमेंट की बात करें तो सर्च कमेटी ने सिर्फ एक ही नाम दिया और फिर वो स्टेट के चीफ सेक्रेटरी की कमेटी ने एक नाम दिया और उसके आधार पर फिर वाइस चांसलर को अपॉइंट किया गया। और सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन लिया एपीजे कलाम यूनिवर्सिटी का कि उसमें से जो वीसी है उनको हटाया जाए। तो फिर गवर्नर साहब ये चाहते हैं कि बाकी की कुछ नौ ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर से भी वीसीज़ को हटाया जाए। उनका कहना यह है कि सर्च कमेटी को तीन से पाँच नाम देने होते हैं इस पर यूजीसी रेगुलेशंस, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है तो उनको भी हटा दीजिए। द थिंग इज़, ये गवर्नर और चांसलर, ये गवर्नर जो होते हैं वो एक राज्य के चांसलर होते हैं और फिर वो वीसीज को अपॉइंट करते हैं। इसकी वजह से हमने इससे पहले भी बात की थी कि बहुत सारा पॉलिटिक्स जो है वो बढ़ चुका है। तो यहाँ पर गवर्नर का रोल जो है वो गवर्नर तक ही लिमिटेड रहना चाहिए। ऐसा लगता है कि अब चांसलर वाली पोजीशन जो है वो उनसे ले लेनी चाहिए, क्योंकि फिर यूनिवर्सिटीज़ और ये सारी चीज़ों में पॉलिटिक्स आ जाता है, तो that is not good for our institution, right. और ये गवर्नर वर्सेस चीफ मिनिस्टर वाली सिचुएशन जो है वो भी बहुत सारे राज्य में हो रही है। जैसे मैंने इससे पहले भी बताया था कि नरेंद्र मोदी साहब जो है वो खुद इसके शिकार रहे हैं, आ, लेकिन सेंटर में उनकी सरकार है और आज दूसरे जो अपोजिशन रूल स्टेट्स है वहाँ पर ये इश्यू हो रहा है, which is not good at all for the people of that state. उस राज्य के लोगों के लिए ये चीज़ जो है वो बिल्कुल अच्छी नहीं है, इज़न्ट इट? तो इसके बारे में सेंट्रल गवर्नमेंट को थोड़ा सोचना चाहिए। And that's everything in this particular topic. Let's talk about going green. The Hindu का ये आर्टिकल है, it's about Tamil Nadu. Tamil Nadu सरकार ने बहुत सारे स्टेप्स उठाए हैं, राइट, और विजिबल हैं। गवर्नमेंट के ऑर्डर्स को देखेंगे, उनके बजट को देखेंगे तो पता चलेगा कि बहुत सारी चीज़ों के लिए बहुत सारा काम जो है वो तमिलनाडु करना चाहती है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे इकोलॉजिक इकोलॉजिकल जोन्स जो हैं तो इनको रामसर साइट डिक्लेरेशन के तहत लाने की कोशिश हो रही है। और कुछ ऐसे सौ से भी ज़्यादा विलेजेस हैं जिनको ग्रीन पार्क्स में तब्दील किया जाएगा। अगस्त्या मलाई जो रीजन है तो उनको एलिफेंट रिजर्व के तौर पर डिक्लेयर करना, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, right. This one Agastya Malai elephant reserve के लिए। फिर जो पाल्क बे है तो उसको डुगोंग कंजर्वेशन पार्क के तौर पर तब्दील करना। फिर तिरुपुर जो है तो उसमें एक नई बर्ड सेंचुरी बनाना। फिर भारत की पहली बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, स्लेंडर लोरीज के लिए एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भारत की पहली होगी इन दिंदीगुल और करूर डिस्ट्रिक्ट। और जैसा मैंने आपको बताया ये सारे नाम जो हैं वो आपको याद करने हैं, राइट। पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद इसको एक दो बार रिवाइज कर लीजिएगा। Very very important thing for you, easily इस पर आपको प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। पॉलिटिकल विल यहाँ पर तमिलनाडु की क्लियरली विजिबल है, राइट। एक गवर्निंग काउंसिल और क्लाइमेट चेंज भी गठित की है और इसमें बहुत सारे एक्सपर्ट्स हैं जैसे कि मोंटेक सिंह अलूवालिया, नंदन नीलेकानी, एरिक सोलहेम और ये सारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो क्लाइमेट चेंज मिशन को पॉलिसी डायरेक्टिव्स देंगे, कैसे इम्प्लीमेंटेशन करना है, ये सारी चीज़ों की सलाह देंगे। इसी के साथ साथ एक ग्रीन क्लाइमेट फंड कॉर्पस भी तैयार किया है और सारे इंपॉर्टेंट जो मिशंस हैं तो उनको कैसे you know पैसे दिए जाएंगे। इसी के साथ साथ तीन इंपॉर्टेंट मिशंस हैं जैसे कि क्लाइमेट चेंज को लेकर तमिलनाडु ग्रीन मिशन और वेटलैंड्स को लेकर जो मिशंस है, ये सारे मिशंस के लिए भी टॉप एडवाइस जो है वो दी जाएगी। यूनाइटेड नेशन का डेटा ये कहता है कि 193 देशों में से सिर्फ 26 ऐसे देश हैं जो प्रॉपर प्लान्स को फॉलो करने के हमें इमरजेंसी बेसिस पर ये क्लाइमेट चेंज के जो हमारे कमिटमेंट्स हैं उनको फॉलो करने की ज़रूरत है। दुनिया के सारे देश जो हैं वो इसी चीज़ को लेकर चैलेंजेस फेस कर रहे हैं कि एनर्जी ट्रांजिशन कैसे होगा, कैसे फॉसिल फ्यूल से ग्रीन फ्यूल की तरफ हम ट्रांजिट कर पाएंगे, मोबिलिटी यानी कि डीजल पेट्रोल कार से कैसे हम ईवीज तक, और ईवी को भी आपको ग्रीन तरीके से पैदा करना पड़ेगा। ईवी यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को जो फ्यूल है उसको कैसे आप इलेक्ट्रिसिटी एज अ फ्यूल आप ग्रीन सोर्सेज से उसको पैदा करें, रिन्यूएबल सोर्सेज से पैदा करें। और एग्रीकल्चर में भी बहुत बड़े बदलाव की ज़रूरत है। और लोकल सॉल्यूशंस राइट को ध्यान में रखते हुए, लोकल नेसेसिटी को, कैपेसिटी को ध्यान में रखते हुए सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो सिर्फ पेपर पर नहीं, ग्रास रूट लेवल पर हमें नज़र आनी चाहिए, तब जाकर हम क्लाइमेट चेंज को रोक पाएंगे। लेकिन एनीवे ये सारी चीज़ें जो हैं वो तमिलनाडु काफ़ी अच्छी तरीके से कर रहा है और I am sure दूसरे राज्यों को भी तमिलनाडु इंस्पायर करेगा। That's everything. Now let's move on to the last one but very important article. Cuban missile crisis की जो स्क्रिप्ट है वो आज भी कैसा रेलेवेंट है। यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, राइट? कोई नहीं बता सकता कि कैसे ये एंड करेगा। स्टार्टिंग के टाइम पर ऐसा लग रहा था कि रशिया ने एक छोटा सा जो ना स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च किया था, लेकिन अब ये नौ महीने लंबा मिलिट्री ऑपरेशन हो चुका है और 2023 में भी ये चल सकता है। और नेटो जो है ऐसा लग रहा था कि बिखर जाएगा, टूट जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। रशिया जो है वो इतना स्ट्रोंग है कि वो हारेगा नहीं। यूक्रेन जो है वो इतना कमज़ोर है कि वो जीत नहीं पाएगा। नेटो जो है वो यूक्रेन को सपोर्ट करा, रशिया को ये बिल्कुल पसंद नहीं है। तो ये युद्ध जो है वो ऐसे स्ट्रेच ही होता जा रहा है। अब क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में क्या हुआ था, 1962 की बात है, अक्टूबर में 16 अक्टूबर 1962 को US president John F Kennedy जो हैं उनको ये पता चला कि यूएसएसआर जो है उसने क्यूबा में कुछ मीडियम और इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर मिसाइल्स जो हैं उसको डिप्लॉय कर दिया है। उसके बाद उन्होंने 22 अक्टूबर को क्यूबा के इर्द गिर्द का जो नेवल एरिया है, जो पानी का एरिया है, उसको क्वारंटीन कर दिया कि यहाँ पर कोई आ नहीं जाए, आप नहीं पाएगा, जा नहीं पाएगा बाहर। और बैक डोर में, पीछे के दरवाजे से उन्होंने अपने भाई रॉबर्ट कैनेडी को यह बताया कि आप सोवियत एम्बेसडर एनाटोली डोब्रिन डोब्रिनिन के साथ बातचीत कीजिए और प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और हुआ ऐसा कि प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गया, क्राइसिस जो है वो 28 अक्टूबर को डिफ्यूज़ हो गई। और उस टाइम पर जो सोवियत प्रीमियर थे निकिता खुर्शेव, तो उन्होंने कहा कि ये सोवियत न्यूक्लियर मिसाइल्स जो हैं और एयरक्राफ्ट जो हैं उनको क्यूबा से विड्रॉ किया जाएगा। फिडेल कैस्ट्रो ये नहीं चाहते थे, लेकिन निकिता क्रुश्चेव ने ये कहा कि हम इसको विड्रॉ कर रहे हैं। और इसके साथ साथ यूएसए ने टर्की में जो मिसाइल्स, जुपिटर न्यूक्लियर मिसाइल्स रखी थी, उनको भी विड्रॉ कर लिया। लेकिन ट्वेंटी एट्थ से पहले ट्वेंटी सेवन्थ को एक चीज़ हुई। क्या हुआ पता है? ऐसा हुआ कि एक उनके बहुत ही इम्पोर्टेंट एयरफोर्स के यूएसए के एक मेजर थे, और ये मेजर जो है वो अपना विमान लेकर जा रहे थे और फिर उनको उनकी उनका जो विमान है उसको रशिया ने टारगेट कर दिया, गिरा दिया, तो वो शहीद हो गए। लेकिन ये बात भी जो है उसको कारपेट के नीचे रखी गई और उसके बाद उनको ऑनर दिया गया, उनका उनका जो काम है उसको मीन्स उनको वो सम्मान दिया गया कि वो शहीद हुए यूएसए के लिए। लेकिन इस इंसिडेंट ने भी दोनों देशों को न्यूक्लियर वेपन्स यूज़ नहीं करने चाहिए, ये बात का जो इम्पोर्टेंस है उससे, उस लाइन से ये बाहर नहीं निकले। कई लोग जो हैं वो कहते हैं इसको स्टेबिलिटी इंस्टेबिलिटी पैराडॉक्स, राइट, इसको कहते हैं।
Stability instability paradox. तो अब जो रशिया जो है वो सिग्नल कर रहा है कि हम इसका इस्तेमाल करेंगे न्यूक्लियर वेपन का, राइट। ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को उन्होंने पार्शियल मोबिलाइजेशन भी किया और सर्गेई शोइगु जो डिफेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि यूक्रेन जो है वो शायद डर्टी बॉम्ब यानी कि न्यूक्लियर बॉम्ब का इस्तेमाल हमारे खिलाफ करें। और दुनिया के अलग अलग देशों के लीडर्स को उन्होंने बताया, राजनाथ सिंह साहब के साथ भी सर्गेई ने बातचीत की। तो भारत का रिस्पॉन्स यही था कि ये जो ह्यूमैनिटी है उसके खिलाफ होगा ये, तो न्यूक्लियर वेपन्स जो है इसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अब ग्लोबल डिप्लोमेसी इसमें कुछ कर सकती है। देखिए विंटर आने वाली है तो विंटर के टाइम पर मिलिट्री ऑपरेशंस जो है वो बंद हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले एस्केलेशन और मिसकैलकुलेशंस काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। United Nation Security Council paralysed है because उसमें रशिया जो है वीटो पावर का इस्तेमाल कर रहा है। तो अब दुनिया के जो अलग अलग लीडर्स हैं, ग्लोबल लीडर्स, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब हैं, एस जयशंकर साहब हैं, जी ट्वेंटी का जो करंट प्रेसिडेंट है इंडोनेशिया, फिर भारत बनने वाला है, ब्राज़ील हैं, साउथ अफ्रीका हैं, टर्की हैं, तो ऐसे बहुत सारे देश जो हैं वो पुतिन को कन्विंस कर सकते हैं कि आप इस एस्केलेशन को रोकिए, सीज फायर को अचीव करना जो है वो हमारा प्राइम मोटिव होना चाहिए। उसके बाद सारी डिस्कशन जो है वो आगे बढ़ सकती है। लेट्स होप कि ऐसा ही हो। And that's basically everything in today's discussion, dear friends. Uh, thank you very much for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो please hit the like button, video को दूसरे लोगों के साथ शेयर जरूर करें। Do consider subscribing Curiously Education. I will see you soon. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।